नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है techmoodly चैनल पे। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं system users के बारे में। इससे पिछले वीडियोस में हमने system stakeholders और उसके जो पहला Stakeholder होता है ऑनर, उसके बारे में जाना था। System analysis and design tutorial का ये नवा वीडियो है जिसके अंदर हम यूजर्स के बारे में जानने वाले हैं, system users कौन-कौन से होते हैं। सो, बिना देर किए अपने शुरू करते हैं। So what does it mean by system user? Of course user से समझ आता है कि जो system को यूज़ करेगा। So a system user is any individual और group who uses the system. Users interact with the system. System user उस इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ पीपल को बोलेंगे जो कि system को यूज़ कर रहा है। अगर आप एक सॉफ्टवेयर बना रहे हैं और उस सॉफ्टवेयर का जो यूजर्स होंगे वो system यूज़र माने जाएंगे। यूजर्स का काम क्या होता है, वो आपके system के साथ इंटरेक्ट करते हैं और समटाइम्स वो फीडबैक भी प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, system यूज़र के बारे में हम बहुत डिटेल में जानने वाले हैं क्योंकि ये ट्यूटोरियल इतना छोटा नहीं है, बहुत लंबा ट्यूटोरियल होगा और बहुत टाइम लगेगा इसको कंप्लीट करने में। लेकिन मैं I make sure कि आपको वो नॉलेज मिल जाए, क्योंकि system analysis and design जब हम पढ़ रहे होते हैं उस दौरान हमें वो उसका इंपॉर्टेंस समझ नहीं आता, लेकिन जैसे ही हम जॉब पे जाते हैं तब हमें समझ आता है कि हमें डायरेक्ट कोडिंग पे जाने के अलावा system analysis and design एक बार करना चाहिए, क्योंकि डेवलपमेंट उसका पार्ट है। एक system को design करने के लिए सिर्फ कोडिंग नहीं चाहिए, बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। इसलिए इस वीडियो में मैं पूरा एफर्ट डाल रहा हूँ और आप भी अपना एफर्ट डालिए इसको सीखने के लिए, और आगे हम एग्जाम्पल्स भी देखने वाले हैं। आपका टाइम लेने के लिए आप मुझे माफ़ कीजिएगा, पर इस वीडियो के रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट है या कोई इम्प्रूवमेंट देना चाहते हैं तो आप हमारा फॉर्म फिल कर दीजिएगा जो कि डिस्क्रिप्शन में अटैच्ड है। ये मैं आपसे बहुत ही रिक्वेस्ट से बोल रहा हूँ। तो बिना देर किए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं क्लासेस ऑफ system users. देखिए, system users तो system को यूज़ करते हैं, लेकिन उसमें भी एक इंटरनल यूज़र होता है, एक एक्सटर्नल यूज़र होता है। अब इंटरनल में एक सर्विस यूज़र होता है, टेक्निकल यूज़र होता है, मैनेजमेंट यूज़र होता है। एक्सटर्नल में कस्टमर्स, सप्लायर्स, पार्टनर्स, ये सब system को यूज़ करते हैं। तो एक एक करके हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि इंटरनल यूज़र में जो सर्विस, टेक्निकल, मैनेजमेंट होता है और एक्सटर्नल में कस्टमर, सप्लायर, पार्टनर होता है, वो होता क्या है और किस पर्पज़ के लिए system को यूज़ कर रहा होगा। यहाँ पे इंटरनल का मतलब हो गया जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर system को यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, सो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर system को यूज़ करने वाले मेनली तीन तरह के यूज़र्स होते हैं। एक service oriented user, technical users and management users. Okay, so service users क्या होते हैं? वो यूज़र्स जो अपना day to day transaction perform करते हैं, ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, उनको सर्विस यूज़र में रखा जाता है, like orders, invoice, payment and etcetera.
सो, जो डेली ऑपरेशन करता है वो सर्विस यूज़र में आता है। टेक्निकल में आपके सारे डेवलपर्स और भी जो लीगल लॉयर्स हैं, अकाउंटेंट्स हैं और जो टेक्निकल इंजीनियर्स हैं, साइंटिस्ट है या मार्केट एनालिस्ट है या अदर एनालिस्ट हैं, राइट, वो सारे टेक्निकल स्टाफ में आते हैं। सो, वो टेक्निकल पर्पस के लिए आपके सिस्टम को यूज़ कर रहे होते हैं, इसलिए वो टेक्निकल यूज़र माने जाते हैं। और उसमें से कुछ होंगे जो उस सिस्टम को मेंटेन कर रहे होंगे, तो वो भी एक तरह के यूज़र हो गए, राइट। उसके बाद है सुपरवाइज़र, यानी कि मैनेजमेंट लेवल। और मैनेजमेंट यूज़र्स में वो यूज़र्स आते हैं जो डिसीजन मेकर्स होते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, राइट। वो day to day problem solving and decision making पे ध्यान देते हैं, लेकिन उसमें भी एक लेवल होता है, जैसे कि पहला लेवल सुपरवाइज़र होगा, फिर मिडिल मैनेजर होगा, फिर एग्जीक्यूटिव मैनेजर होगा। तो सुपरवाइज़र डे टू डे पे फोकस करेगा, मिडिल मैनेजर वीक और बाई मंथली, एंड जो एग्जीक्यूटिव है वो ईयरली और फ्यूचर गोल्स को बनाने में मदद करते हैं। तो ये सारे डिसीजन मेकर्स लोग हैं, राइट। जो मिडिल मैनेजर्स हैं वो पूरी तरह से शॉर्ट टर्म ऑपरेशनल प्रॉब्लम्स पे अपना फोकस रखते हैं और शॉर्ट टर्म प्लानिंग करते हैं, राइट। लेकिन जो एग्जीक्यूटिव मैनेजर्स हैं वो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करते हैं। स्ट्रेटेजिक का मतलब होता है long term planning and decision making, okay. So इस तरह के यूजर्स होते हैं इंटरनली। एक्सटर्नल जो यूजर्स होते हैं उसमें सबसे पहला होता है कस्टमर। सो कोई भी इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन जो इस ऑर्गेनाइजेशन से प्रोडक्ट को परचेज करेगी वो उसका कस्टमर हुआ, राइट। एंड सप्लायर्स में वो लोग आते हैं जो कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो इनको रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहा है और ये ऑर्गेनाइजेशन कहीं से अपने सप्लाई या रॉ मटेरियल ख़रीदती है, तो वो इसके लिए सप्लायर होगा और उसको भी कुछ हद तक आपके सिस्टम को एक्सेस करना होता है, तो वो सप्लायर में आता है। उसके बाद है पार्टनर्स। सो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जिसके साथ इस कंपनी का पार्टनरशिप हो, जो सर्विसेज परचेज कर रही हो या सर्विसेज दे रही हो, तो वो पार्टनर यूजर्स में आते हैं। तो एक सिस्टम के अंदर इंटरनल यानी कि जो डे टू डे परफॉर्म कर रहा है वो सर्विस में आएगा, इंटरनल के अंदर सर्विस के अंदर जो उसको मेंटेन कर रहा हो या टेक्निकल जिसके पास स्किल्स हो वो टेक्निकल में आएगा। एंड मैनेजमेंट जो डिसीजन मेकर्स हो उस सिस्टम को या उस सिस्टम के द्वारा दिए गए डेटा को लेके जो डिसीजंस लेते हैं वो मैनेजमेंट यूजर्स आते हैं। एक्सटर्नल में customer, supplier, partners. So customer जो अपना प्रोडक्ट परचेज करती है इस सिस्टम के द्वारा, राइट, और सप्लायर्स में वो आ गए जो अपने रॉ मटेरियल को सप्लाई करते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन को। पार्टनर में बहुत सारे तरह के पार्टनरशिप होते हैं, ट्रेनिंग हो गया या फिर कोई और चीज़ हो गया, या डेवलपमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो इस तरह के पार्टनर्स भी होते हैं। सो system users मेनली इन तरह से क्लासीफाइड है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। ऑफकोर्स कुछ क्लैरिटी अभी मिसिंग होगी आपके समझने से कि यूजर्स समझ नहीं आया, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे हम आपको बता पाएंगे, क्योंकि सारा ज्ञान एक ही वीडियो में दे देना मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है और आपके लिए भी पॉसिबल नहीं होगा।
राइट। तो आप अभी इतना ही समझिए, बस मैं जहाँ से भी शुरू कर रहा हूँ वहाँ डीप तक जा रहा हूँ। system users में हम मेनली इंटरनल एक्सटर्नल पढ़ लेते हैं, लेकिन हम कभी service, technical management, customer, supplier, partner ये सब नहीं पढ़ते हैं। और मैंने आपको ये ब्रॉड किया हुआ है, तो आई होप कि आपको समझने में आसानी हो। आपके पास अगर कोई भी सजेशन या इम्प्रूवमेंट का कमेंट्स है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट के अंदर। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।